Hello friends, welcome to my channel always happy. मैं हूं शाइन जमान। आज आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूं India post payment bank account घर बैठे बैठे आप अपना स्मार्टफोन से कैसे ओपन कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले बता दूं आप लोगों को कि अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और बाजू वाला बेल आइकन का जरूर दबा देना ताकि इस तरह का टेक्निकल video आपके पास जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, पहले आपको कर लेना है India post payment bank account का जो एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड। अगर आपके पास पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ है तो कोई बात नहीं, तो जिन लोगों को डाउनलोड नहीं किया हुआ है तो उन लोगों को जाना चाहिए आपका स्मा-, अपना स्मार्टफोन पे गूगल प्ले स्टोर पे, वहाँ पे जाके सर्च कर देना है ippb। तो जैसे ही आप यहाँ पे सर्च कर देंगे तो आपके सामने इस तरह का एक एप्लीकेशन आ जाएगा। यहाँ पे ओपन की जगह पे आपको इंस्टॉल ऑप्शन आ जाएगा, वहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक करके आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो चलिए दोस्तों, जैसे कि मेरे फ़ोन पे पहले से इंस्टॉल करके रखा है हमने, तो इसको सीधा सीधा ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का एक पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पे लॉगिन का बटन है और ओपन योर अकाउंट नाउ. जैसा अगर आप पहले से आपके पास India post payment bank account का अकाउंट है तो आप यहाँ से डायरेक्टली आप लॉगिन कर सकते हो लॉगिन नाउ पे क्लिक करके। जैसे कि मेरे पास India post payment bank account का कोई भी आ, कोई भी अकाउंट नहीं है तो मैं सीधा ओपन करके अगर लाइव दिखाऊंगा आप, आप लोगों को, तो video स्किप किया बिना आप लोगों को देख देखते रहिए आप लोग किस तरह से India post payment bank account open किया जाता है। तो चलिए पहले क्लिक कर देना है ओपन योर अकाउंट नाउ पे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देना है। जो भी मोबाइल नंबर आप रजिस्टर करना चाहते हो उसी मोबाइल नंबर को आप यहाँ पे सीधा सीधा डाल दीजिए। जैसे कि मैंने यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल दिया और प्रोडक्ट नेम जैसा कि जैसा है सेम रहने दीजिए, डिजिटल सेविंग्स अकाउंट। और पैन नंबर की जगह पे आप आपका जो पैन कार्ड का नंबर है, पैन नंबर वो यहाँ पे डाल दीजिए। ठीक है दोस्तों, तो देखिए पैन नंबर डालने के बाद क्या करना होगा, सीधा सीधा आपको यहाँ पे note OTP will be sent to the customer mobile number provided here for verification. इसका मतलब अगर जिस नंबर से आप यहाँ पे दे रहे हो मोबाइल नंबर पे, जो जो भी नंबर आपने डाला है उसी नंबर पे आपका ओटीपी आएगा। ठीक है दोस्तों, तो नंबर चेक कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि गलत ना हो। और यहाँ पे पैन नंबर आपसे आप दोबारा से क्रॉस चेक कर लीजिएगा ताकि गलती ना हो जाए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे प्रोसीड कर देता हूँ। प्रोसीड करने के बाद देखिए दोस्तों मेरे फ़ोन पे एक ओटीपी आएगा अभी, तो ओटीपी को यहाँ पे मैं डाल दूँगा। जो OTP expires in three minutes, मतलब ये जो ओटीपी आएगा उसका वो उसका वैलिडिटी है तीन मिनट के लिए। तो देखिए दोस्तों ओटीपी अभी तक आया नहीं। ओटीपी आने के बाद ही मैं यहाँ पे डाल के देखिए दोस्तों ओटीपी आ चुका है।
देखिए दोस्तों ओटीपी डालने के बाद ऑटोमेटिकली सबमिट ले लिया है। तो यहाँ पे क्या करना है, अपना आपका जो आधार कार्ड है, आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे डाल देना है दोस्तों। जैसे कि बता दूँ, अगर ये आधार नंबर आपको दिख रहा होगा कि मैंने ब्लर करके टाइप कर रहा हूँ क्योंकि ये सिक्योरिटी इश्यूज के कारण, तो आप भी आपका जो आधार कार्ड का नंबर है वो यहाँ पे डाल दीजिए दोस्तों। तो ठीक है, देखिए दोस्तों मैं यहाँ पे डाल दिया है आधार कार्ड। फिर से जो आधार कार्ड का नंबर डाल दिया है सेम आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे मैं फिर दोबारा से डालना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे डाल रहा हूँ। देखिए दोस्तों आधार कार्ड का नंबर जो है वो डाल दिया है मैंने अपना यहाँ पे। और I do not have Aadhaar based on OTP account with any, I do not have Aadhaar based OTP account with any bank, मतलब मेरे पास Aadhaar based OTP account किसी और बैंक में नहीं है। तो और I hereby give my consent for authentication for opening of account through OTP, मतलब ओटीपी के थ्रू आपके पास आ, कोई भी और बैंक अकाउंट नहीं है और आपने ओपन नहीं किया है ऐसा बोल रहा है। और ओटीपी के थ्रू आप India post payment bank account आप ओपन करवाना चाहते हो। ठीक है दोस्तों, तो मैं यहाँ पे दोनों पे टिक कर रहा हूँ। तो टिक करने के बाद आपको क्या करना होगा, देखिए अगर आप सिंगल टिक करेंगे तभी काम चल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो क्या है, मैं यहाँ पे सबमिट कर रहा हूँ। सबमिट करने पे टर्म्स एंड कंडीशंस को, ठीक है, मैं दोनों पे टिक कर रहा हूँ। उसके बाद सबमिट कर दिया। सबमिट करने के बाद देखिए दोस्तों जो ओटीपी आएगा मेरे फ़ोन पे दोबारा से, ठीक है, उस ओटीपी को यहाँ पे एंटर कर देना है दोस्तों। तो जैसा ही मेरे जो आधार कार्ड का जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसमें ओटीपी आएगा, तो थोड़ा वेट कीजिए, ओटीपी आता ही होंगे। देखिए आ चुका है, जो आधार कार्ड का ओटीपी है वो आ चुका है। तो मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि three one three six six one, three one three six six one. देखिए दोस्तों ओटीपी डालने के साथ साथ ही ऑटो सबमिट हो गया है। तो देखिए अभी पर्सनल इन्फॉर्मेशन पूछ रहा है, यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो भी है इसको फिलअप करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने पर्सनल इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेशन पे क्लिक किया तो मेरा जो भी डिटेल्स है वो यहाँ पे आ चुका है। तो जो डिटेल्स आधार कार्ड का है वो ऑटोमेटिकली आ चुका है। जैसे कि आ, कुछ डिटेल्स है जो नहीं आया है उसको यहाँ पे फिलअप कर देना है। जैसे कि मादर्स मेडन नेम, इसका मतलब आ, आपका माँ की जो है वो आ, जो मैरिज की पहले की जो नेम है वो डाल देना है। ठीक है, और हस्बैंड्स वाइफ नेम, मतलब अगर कोई फीमेल ये अकाउंट ओपन कर रहे हो तो आप आपको क्या करना है, आपका पति का नाम, हस्बैंड का नेम यहाँ पे डाल देना है। और अगर कोई मेल यहाँ पे ओपन कर रहे हो अकाउंट तो आपका वाइफ का नाम, जो स्त्री का नाम है वो यहाँ पे डाल देना है। ठीक है दोस्तों, तो मैं यहाँ पे अपना वाइफ का नाम डाल देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो देखिए मैं डालने के बाद देखिए डालने के बाद देखिए मदर्स नेम जो है यहाँ पे डाल देना है आपको दोस्तों, जो आपका मा, माता जी का नाम है वो यहाँ पे डाल देना है। डालने के बाद आपका फादर्स नेम ऑटोमेटिकली आ जाएगा और ईमेल आईडी आपको यहाँ पे बहुत ध्यान से डालना है दोस्तों, जिसमें आपको मेल आएगा दोस्तों बैंकिंग रिलेटेड एनी इश्यूज़ के इश्यूज़, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पे डालने के बाद सब कुछ फिलअप करने के बाद एक बार क्रॉस चेक कर लीजिएगा। क्रॉस चेक करने के बाद आपको क्या करना है, आपको सीधा सीधा प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद पर्सनल इन्फॉर्मेशन आ हो, हो गया फिलअप। तो PAN and communication communication address जो है वो परमानेंट एड्रेस यहाँ पे शो हो रहा है। फॉर्म्स अगर आपके पास आ, आपने तो पैन कार्ड डाला ही होगा तो यहाँ पे सेम एज परमानेंट एड्रेस करके रख दीजिए, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको सीधा सीधा सेव पे क्लिक कर देना है, ठीक है दोस्तों। तो कर दिया सेव पे क्लिक। इसके बाद nominee details, yes wish to nominee, अगर आप नॉमिनी रखना चाहते हो तो पहले वाला ऑप्शन चूज़ कर लीजिएगा, और अगर नहीं नॉमिनी कोई भी नॉमिनी नहीं रखना चाहते हो तो जैसा है वैसा सेव कर दीजिए, ठीक है दोस्तों। तो जैसे कि मैं यहाँ पे नॉमिनी डालना चाहूँगा तो नॉमिनी के नेम भी जो भी है, मैं आपका वाइफ का नाम डाल रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे नॉमिनी के जो भी नेम है वो डाल दीजिए, और नॉमिनी के जो भी डेट ऑफ बर्थ रहेगा वो यहाँ पे आपको क्या करना है, सीधा सीधा डाल देना है, ठीक है दोस्तों। तो सीधा सीधा डालने के बाद यहाँ पे देखिए जैसे कि डाल रहा हूँ यहाँ पे, देखिए दोस्तों जैसे मैंने डाल दिया यहाँ पे, और रिलेशनशिप जो भी है यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लीजिएगा, father mother wife husband son daughter brother sister aunt, ठीक है, जो भी है आपका रिलेशंस आप यहाँ पे यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। तो जैसे कि मेरा वाइफ है तो वाइफ सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद जो भी एड्रेस रहेगा वो एड्रेस अगर सेम है तो आपके जो एड्रेस है उसी एड्रेस पे अगर नॉमिनी रहता है तो क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेव कर दीजिए। देखिए तीनों बॉक्स में जो ब्लू कलर का टिक मार्क आ चुका है। अब क्या करना है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक कर देना है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करने के बाद जैसे कि नेशनलिटी इंडियन रहना देना है, मैरिटल स्टेटस जो है आपका, अगर आप अनमैरिड है तो अनमैरिड, मैरिड, डिवोर्स्ड, विडो, ठीक है, विडो विडोयर, ठीक है, legally separated, live in relationship जो भी है आपके, तो वो यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद ऑक्यूपेशन टाइप, आप क्या करते हैं, काम क्या करते हैं आप, तो इसमें से अगर आप जो भी काम करते हैं उसका डिटेल्स यहाँ पे डाल देना है। इसके बाद आपका जो भी एनुअल इनकम रहेगा वो यहाँ पे डाल देना है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे डालने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली देखिए दोस्तों, तो यहाँ पे डालने के बाद आपको एजुकेशन लेवल जो भी है रहेगा वो यहाँ पे आप डाल दीजिए। तो देखिए दोस्तों डालने के बाद आपको क्या करना है, अगर आप मैट्रिक बिलो मैट्रिकुलेशन, अगर टेंथ क्लास से नीचे है तो आपको बिलो मैट्रिकुलेशन भरना है, और अगर आपने टेंथ पास किया है तो मैट्रिकुलेशन डाल दीजिए, ठीक है दोस्तों। और अगर आपने ग्रेजुएट कर लिया तो ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट तो ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट, और अगर आप ग्रेजुएट नहीं किया है तो अंडर ग्रेजुएट डाल दीजिए, ठीक है दोस्तों। उसके बाद are you politically exposed person, no, मतलब आप किसी भी तरह की कोई पॉलिटिकल पर्सन तो नहीं है, तो आपको क्या करना है, नो पे क्लिक कर देना, और अगर आप पॉलिटिकल पर्सन है तो येस डाल दीजिएगा। अकाउंट इन्फॉर्मेशन, तो require an account statement, yes, मतलब अगर कोई अगर अकाउंट का स्टेटमेंट अगर चाहिए होगा तो येस डाल दीजिएगा, और अकाउंट स्टेटमेंट नहीं चाहिए तो नो डाल दीजिए, ठीक है। Mode of account statement delivery, मतलब ये जो अकाउंट स्टेटमेंट है वो ऑनलाइन लेना चाहते हो या फिर पोस्टल लेना चाहते हो, जैसा भी करके आप लेना चाहते हो वैसा डाल दीजिए, ठीक है दोस्तों। जैसे कि मैंने यहाँ पे पोस्टल डाल, डाल दिया, तो यहाँ पे मैं ऑनलाइन भी कर सकता हूँ तो ऑनलाइन कर दीजिए, जैसे कि पोस्ट ऑफिस का झंझट नहीं नहीं रहेगा। तो रिसीव्ड रिसीव्ड डीबीटी और yes I don't receive DBT in any existing account, मतलब जो भी आ, जो भी सब्सिडी वगैरह जो भी रहता है वो आप आ, किसी भी बैंक में तो नहीं मिल रहा है आपको, तो I don't want to change DBT mapping DBT, yes I change mapping of DBT to IPPB account. तो यहाँ पे क्या करना है, अग्री टू यहाँ पे कर देना है। और receive DBT in IPPB account, ये क्या है इसको देख लेते हैं। I don't receive DBT in existing account, yes कर देना है या फिर यस रहना देना है। तो करने के बाद सेव कर देना है। सेव करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे कर देना है कंटिन्यू। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद जैसे कि यहाँ पे बैंकिंग ऑप्शन जो भी रहेगा, mobile banking, SMS banking, missed call banking, तो ये सारे के सारे टिक मार्क रहने दीजिएगा। और इसके बाद देखिए दोस्तों फिर से आप यहाँ पे चेक कर सकते हो क्या क्या आपने फिलअप किया है। क्रॉस चेक करने के बाद आपको क्या करना होगा, आपको सीधा सीधा आपको आ, जो भी है वो आप चेक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो सीधा सीधा आप फिर से दोबारा से क्रॉस चेक करने के बाद ध्यान से चेक करिएगा ताकि आ, कोई भी कोई किसी भी तरह की गल, गलती ना हो जाए, ठीक है दोस्तों। तो आ, इसके बाद क्या करना होगा, आपको सिंपली कर देना है कंटिन्यू, ठीक है दोस्तों। तो आ, कर दीजिए कंटिन्यू। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक ओ टी पी आएगा आपके मोबाइल नंबर पे, और जिस ओ टी पी को आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पे डाल के सबमिट कर देना है सिंपली, ठीक है दोस्तों। तो जैसे कि मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि ओ टी पी आया नहीं अभी तक, तो वेट कीजिए थोड़ा, ओ टी पी आ जाएगा अभी। देखिए दोस्तों, तो आधार कार्ड जिस नंबर पे लिंक है आपका उसी नंबर पे ओ टी पी आ जाएगा। देखिए ओ टी पी आने के बाद मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ, तो ओ टी पी डालने के बाद देखिए ऑटो सबमिट हो चुका है। और ऑटो सबमिट होने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे अकाउंट अपना ओपन हो जाएगा। तो आपका भी अकाउंट इस तरह से आप ओपन करवा सकते हो, जो कि zero balance account है, ठीक है दोस्तों।
जो देखिए अकाउंट क्रिएटेड सक्सेसफुली, ठीक है। कस्टमर आईडी भी मिल गया है, अकाउंट नंबर भी मिल गया है, डिटेल्स, ठीक है, सब कुछ आ गया है। ये मैं इसका एक थोड़ा स्क्रीनशॉट ले रहा हूँ। स्क्रीनशॉट लेने के बाद देखिए दोस्तों मैं यहाँ पे कर रहा हूँ गो टू होम, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह से मैं अपना लॉगिन भी कर सकता हूँ। यहाँ पे अकाउंट नंबर डालना होगा, कस्टमर आईडी डालना होगा, डेट ऑफ बर्थ डालना होगा, मोबाइल नंबर डालना होगा। उसके बाद आपको क्या करना है, रजिस्टर, ठीक है दोस्तों। तो video लंबा हो जाएगा इसलिए मैं रजिस्टर नहीं करके दिखा रहा हूँ, तो अगला video में मैं ज़रूर दिखाऊंगा। तो उस video को देखने के लिए ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching my video.